हाय नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट गगन मीणा आपका स्वागत करता हूं इंडियन आर्मी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे SSC GD में जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में। दोस्तों आप SSC GD में किस प्रकार नौकरी लग सकते हो, किस प्रकार SSC GD की वैकेंसी को फाइट कर सकते हो, तो आज इसी टॉपिक पे बात करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक देखते रहो ताकि आपको, अगर आप में भी है देश सेवा का जज्बा और आप भी करना चाहते हो देश की सेवा, तो दोस्तों आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हो फॉर्म। दोस्तों मुझे पता है आप इस वैकेंसी में जो रनिंग होगी उसको आप आसानी से फाइट कर सकते हो। पाँच किलोमीटर की रनिंग चौबीस मिनट में करनी होती है तो आप आसानी से कर जाओगे दोस्तों। बस लगातार रनिंग करते रहो तो आपकी आसानी से बाईस से तेईस मिनट में रनिंग निकल जाएगी। मुझे पता है कि बहुत से भाई लोग जो इस वक्त वीडियो देख रहे हैं वो सभी मेरे हिसाब से रनिंग फाइट कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर जिससे रनिंग नहीं हो वो मुझे कमेंट करें, मैं उनको कुछ ज़रूरी टिप्स बताऊंगा। दोस्तों SSC GD में नौकरी लगने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है दोस्तों आपका रिटन एग्जामिनेशन। अगर आप हरियाणा, राजस्थान और यूपी के कैंडिडेट हो तो आपको सबसे एक बिहार, इनमें सबसे ज़्यादा मेरिट जाती है दोस्तों SSC GD की वैकेंसी की। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके रिटन एग्जामिनेशन की। दोस्तों आप आसानी से रनिंग फाइट कर लोगे, फिजिकल फाइट कर लोगे, उसके बाद आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा दोस्तों। यही एक अहम और महत्वपूर्ण पड़ाव होता है दोस्तों। जैसा कि आपको पता ही होगा SSC GD के अंदर आपका तीन चार चार पार्टों में पेपर होता है। फर्स्ट पार्ट में आपको पच्चीस नंबर की हिंदी पूछी जाती है, तो हिंदी में आप आसानी से कर सकते हो, और अगर आप इंग्लिश भाषा से करना चाहते हो तो इंग्लिश की ग्रामर भी कर सकते हो। सेकंड पार्ट में दोस्तों आपसे इंडिया लेवल की जीके पूछी जाती है, तो आप जीके की तैयारी करें। थर्ड नंबर में आपसे मैथ्स पूछी जाती है दोस्तों पच्चीस नंबर की, तो मैथ्स की तैयारी करें। और फोर्थ नंबर में रीजनिंग पूछी जाती है, तो आप पच्चीस नंबर की रीजनिंग की तैयारी करें। दोस्तों मैं आपको बताऊं दोस्तों, जब तक आप पेपर में मेहनत नहीं करोगे जब तक तो आप SSC GD में नौकरी नहीं लग सकते। ये कड़वा सच है मगर है दोस्तों, आप में से कई भाइयों ने दिया भी होगा। दोस्तों SSC GD की तैयारी आप कहां से करें, यही सबसे बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दोस्तों SSC GD के अंदर जो मैथ्स आती है उसकी तैयारी के लिए आप ऑनलाइन कोचिंग, बहुत सारी ऑनलाइन कोचिंग है दोस्तों, वहां से आप आसानी से ऑनलाइन मैथ्स की कोचिंग कर सकते हो, या फिर आप अपने हिसाब से ऑफलाइन तरीके से भी ऑन कोचिंग कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। दोस्तों या तो आप S S C G D की कोचिंग कर लें या फिर आप अपने स्तर से भी तैयारी कर सकते हो, लेकिन आपका फोकस होना चाहिए लगभग सत्तर क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन सही होने चाहिए आपके। दोस्तों जैसा कि आपको पिछली बार पता ही होगा, लगभग सत्तर नंबर से ज़्यादा मेरिट गई थी इन चार पांच राज्यों में। तो बाकी के राज्यों में इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन हरियाणा वाले, यू पी वाले, राजस्थान वाले और बिहार वाले कैंडिडेट और दिल्ली वाले कैंडिडेटों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलें आई थी रिटन एग्जामिनेशन को क्लियर करने में। दोस्तों आपको क्या लगता है कि आप आपके हिसाब से कितनी मेरिट जाएगी SSC GD की, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अभी तक अगर आपने SSC GD का एग्ज़ाम का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो कर दें, क्योंकि आपके पास एक अच्छा मौका है इसमें नौकरी लगने का और देश सेवा करने का। दोस्तों आपको बाकी कोई दिक्कत आने वाली बात नहीं होगी और आप अगर ढंग से तैयारी करोगे तो आपका नंबर ज़रूर आएगा। दोस्तों आपका ही नंबर आएगा, आपका ही नंबर आएगा, क्योंकि आप में वो जज्बा रखना पड़ेगा, वो विश्वास रखना पड़ेगा कि मैं S S C G D clear कर सकता हूँ, तो आप आसानी से क्लियर कर जाओगे। आप अपने अंदर ये बिठाओ दोस्तों कि मैं इस वैकेंसी को फाइट करूंगा, तो आप आसानी से फाइट करोगे। अगर आप डर गए ना दोस्तों तो आपसे ये वैकेंसी फाइट नहीं होगी। इसलिए आप अपने अंदर हिम्मत, हौसला और विश्वास रखें, तैयारी करें, डट के मेहनत करें दोस्तों। बस ये सोचें कि ये वैकेंसी को मुझे फाइट करना है, तो आप आसानी से कर जाओगे। दोस्तों एक पिक्चर का डायलॉग मैं आपको बताता हूँ कि हिम्मत है मर्दा तो मदद है खुदा, हिम्मत वालों का साथ तो भगवान भी देता है। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय। Thank you दोस्तों। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही बगल के घंटे बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। जय हिंद दोस्तों, thank you.